और अब करश्री मंतरी रवेंदर चौबे ने पूरों मुक्री मंतरी डॉक्टर रमान सिंग को नाकाम सरकार का नायक करा दिया है। चत्यजगर को हम लोग हिंदुस्तान का सम्रिद और सबसे खुसाल राज बनाना चाहते थे। केवल यहां तिज़वरी भरने का चत्यजगर के संसादनों को साधन मनाए रहे। और विकास की जो हम लोगों ने कलपना कर रखी थी। चत्यजगर में वो विकास मिला नहीं। इसलिए मैंने कहा अस्फलता का महाना अच्छे पंदरा साल उन्होंने हुकूमत करने प्रिट्यों किया। इसलिए अगर अस्फल रहे तो स्रे तो उन्हीं को जाएगा ना। सहरा तो उन्हीं के सीर पे बंदेगा। इसलिए इस बात को कहना क्या आवस्कता पड़ी है। हमको याद जो दिला रहे हैं, उनको वायदे भी मालूम रहना चाहिए, उनके घोटाले भी मालूम रहना चाहिए, उनके सासनकाल में हुए एक कांड की भी उनकी जानकारी होना चाहिए। और जहां आश्यक होगी उसकी जाँच होगी लेकिन हमें उस दिसा में पीछे हट देखना नहीं है हमें 36 गड़ को विकास करना है आपको याशंका भी सता रही है कि अब भाषपा रमं सिंग को वानपरस्त या मारख दर्सक्र मंदल में देखती हैं मेरी आशनका नहीं है, उनकी पार्टी की ये परमपरा है, जो लोग वरिष्ट हो जाते हैं, जिनको नाकामियां गियां हाथ लगती हैं, केंदर में भी ऐसा हुआ, मोदी जी के चलते अडवानी जी को मार्ग दर्सक मंडल में डाला गया है, शत्तिस गड़ में भी मुझे पेश कुपता.